यह अगर्बत्ती भव्यों सुभाय यात्रा के साथ आयोधिया ले जाएंगे वह आपकुष्री रांग को अर्पित करके उसको परचलित करेंगे प्रबू स्री राम की प्रानपतिष्टा होने वाली है इसकी लिए पूरे भारत देश की अंदर से सभी राम भगतों ने कुछ न कुछ चीज उदर भीजा है तो इसको ध्यान में रखके जो बोड़ोद्रा समस्कारी नगरी है तो यहां से भी और गुजराच से कुछ आयोधिया जाना चाहिए इसलिए हमने यह 108 पूर अगरबति बनाया है और योधिया बेजेंगे उसके जो अगरबति पांच तत्व में से बनाई हुई है 108 पूर इसकी लंबा है साड़ी ती इस अगरबति मानो या तो 108 फूरी यगना मानो भी पराबर है क्योंके जितने यगने की अंदर जो सामगरी यूज की जाती है और सारी सामगरी इसमें यूज क्या है यह अगरबति को आप अपुसरी रांग को अर्पित करके उसको परजिलित करेंगे एक अट्यूनिस्ट डेढ़ मैना तक परजिलित में जूज क्या है 336 किलो खोपरा का सीन यूज क्या है 336 किलो गूगल यूज क्या है 336 किलो इसकी अंदर पुरी जो गुलाब है यह सामगरी है 425 किलो इसकी अंदर अवन सामगरी यूज क्या गया है और 1445 किलो जो घीर गाय का गोबर होता है उसका पावडर यूज क्या है यह सारी चीज मिलाके इसका साड़े तीन हचार किलो बजन है यह अगरबत्ती बनाने में तो कम से कम पांच साड़े पांच लाक रुपिया की लागत लगा हुआ है का काम अभी पून होने पर है अगरबत्ती के अंदर जो भी मटरल यूज किया है किसी ने किसी रामभक्त निदिया है और उसके अंदर जितनी भी सामान जो कम पड़ता था उं में खुद खरीदा है क्योंकि यह बगवन राम की कुर्पा होती है जब यह काम होता है बाटी तो नहीं होता है में तो खाली इसमें निमी तूँ